ये जो दृश्य आप देख रहे हैं एक प्रकार से असंभव दृश्य है। कभी इस किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि कभी एक दिन ऐसा भी आएगा कि घर के बाहर रसोई गैस के माध्यम से दाह संस्कार करना पड़ेगा। कोरोना महामारी की इस दूसरी लहर के समय देश में ऐसे ऐसे घटनाक्रम सामने आ रहे हैं जिन्हें देख करके एक तरफ तो बहुत दुख महसूस होता है और दूसरी तरफ चिंता और भय भी समाज में व्याप्त होता है। लोगों की मौत का ये आलम है, कोरोना से मरने वाले लोगों का ये हाल है कि कब्रिस्तान और शमशानों में भी जगह नहीं मिल पा रही है। लोगों के क्रियाक्रम करने के साधन संसाधन भी सीमित और समाप्त होते जा रहे हैं। ये जो आप दृश्य देख रहे हैं ये केरल की एक स्थान का है, जहाँ पर कोरोना से मरे हुए व्यक्ति के दाह संस्कार के लिए जब शमशान में जगह नहीं मिल पाई तो घर वालों ने उसके दाह संस्कार के लिए घर के बाहर ही अपने घर की रसोई गैस के माध्यम से उसका दाह संस्कार किया। ये बड़ा शोचनीय विषय है कि इस महामारी से हम किस प्रकार बाहर निकल पाएंगे। यूँ तो सरकार और संस्थाओं के द्वारा पूरी कोशिश हो रही है स्वास्थ्य सेवाओं को घर घर तक पहुंचाने की, लेकिन महामारी का ये विकराल रूप इतना भयावह है कि इसे देख करके अच्छे से अच्छे निडर व्यक्ति के मन में भी भय व्याप्त हो जाए।
ആ സാധനമല്ല, ആ അത് തന്നെ എല്ലാരും കൂടെ ഒരിടത്തിട്ട് കൂട്ടിയിട്ട് കത്തിച്ചതാണ് കേട്ടോ.